नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel exam update की गुरुजी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं, ये वीडियो को पहली बार देख रही हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं आज की हमारी न्यू वीडियो को। Campus NEET UG all India quota third round के लिए आठ तक रजिस्ट्रेशन, दस नए सरकारी कॉलेज बढ़े। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी एमसीसी ने NEET यूजी 2024 में प्रवेश के तीसरे राउंड की काउंसलिंग के लिए पंजीकरण शुरू कर दिया है। नेशनल मेडिकल कमीशन ने 10 नए मेडिकल कॉलेजों दाखिले की अनुमति दी। इस वर्ष अब तक तिरतालीस नए मेडिकल कॉलेज संवाददाता Patna medical counselling committee MCC ने NEET यूजी 2024 में प्रवेश के तीसरे राउंड की काउंसलिंग के लिए पंजीकरण शुरू कर दिया है। योग्य उम्मीदवार वेबसाइट mcc.nic.in पर जाकर रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं। 8 अक्टूबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। चॉइस फीलिंग 5 से 8 अक्टूबर तक कर सकते हैं। सीट आवंटन रिजल्ट 11 अक्टूबर को जारी होगा। कॉलेज में एडमिशन के लिए Reporting 12 से 18 अक्टूबर तक कर सकते हैं। MCC NEET UG ONL India quota की वेबसाइट पर 10 नए अतिरिक्त गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को उक्त काउंसलिंग में शामिल करने की घोषणा की गई है, जिससे एक पचास MBBS सीटों का इजाफा होगा। रजिस्ट्रेशन शुल्क अनारक्षित, यूआर और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के उम्मीदवारों को NEET यूजी काउंसलिंग 2024 के लिए पंजीकरण करने के लिए एक हजार रुपये का गैर वापसी योग्य पंजीकरण शुल्क देना होगा। SC, एसटी, ओबीसी और पीडब्ल्यूडी श्रेणियों के उम्मीदवारों को पाँच सौ रुपये का भुगतान करना होगा। नए स्टूडेंट्स कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन। एमसीसी ने बताया कि जिन उम्मीदवारों ने पहले राउंड और दूसरे राउंड के लिए पंजीकरण किया, उन्हें कोई सीट आवंटित नहीं हुई, उन्हें फिर से पंजीकरण करने की जरूरत नहीं है। तीसरे राउंड के लिए नया पंजीकरण उन उम्मीदवारों के लिए खुला है जिन्होंने पहले और दूसरे राउंड में पंजीकरण नहीं कराया हो, चाहे वो पंजीकरण और सुरक्षा शुल्क सहित फीस का पूरा भुगतान कर चुके हों। थर्ड राउंड में ऑल इंडिया कोटे के तहत 150 सीटें बढ़ी बड़ी सीटों पर इसी वर्ष NEET यूजी 2024 की रैंक के आधार पर MBBS प्रथम वर्ष में प्रवेश दिया जाएगा। इसके तहत सर्वाधिक आठ नए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में एक तथा उत्तराखंड में एक मेडिकल कॉलेज शामिल होगा, जिसकी 15% सीटें NEET UG all India quota third round counselling से भरी जाएगी। पचासी प्रतिशत सीट्स उनकी स्टेट काउंसलिंग प्रोसेस द्वारा भरी जाएगी। इस प्रकार 150 government MBBS seats O Nandal India candidate से तथा 850 MBBS सीटें स्टेट कोटे के कैंडिडेट्स से भरी जाएंगी।
एलन कैरियर इंस्टीट्यूट के कैरियर काउंसलिंग एक्सपर्ट पारिजात मिश्रा ने बताया कि देश में आने वाले समय में चिकित्सकों की कमी को पूरा करने के उद्देश्य से मेडिकल कॉलेजों की स्वीकृति जारी की जा रही है। कई राज्यों में अब तक 33 से अधिक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजों को letter of permission LOP national medical commission द्वारा जारी किए जा चुके हैं। इसमें उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक 12, तेलंगाना के 8, राजस्थान के 5, मध्य प्रदेश के 3, महाराष्ट्र के 2, आंध्र प्रदेश के 1, असम के 1 एवं ओडिशा के एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को सेकेंड राउंड की काउंसलिंग शुरू होने तक एलओपी मिल चुकी थी। यहां खुले 10 नए सरकारी मेडिकल कॉलेज। पारिजात मिश्रा ने बताया कि थर्ड राउंड की काउंसलिंग में जो नए मेडिकल कॉलेज प्रथम बार शामिल हो रहे हैं, उनमें government medical college Buldhana Maharashtra, government medical college Ambernath Maharashtra, government medical college Hingoli Maharashtra, government medical college Bhandara Maharashtra, government medical college Amravati Maharashtra, government medical college Washim Maharashtra, government medical college Gadchiroli Maharashtra, government medical college Jalna Maharashtra, government medical college Haridwar Uttarakhand, autonomous state medical college Sonbhadra Uttar Pradesh शामिल हैं। इस प्रकार 43 नए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में कैंडिडेट्स प्रथम बार इस अकादमिक सत्र 2024-25 में प्रवेश लेंगे। डिस्क्लेमर, यह प्रभात खबर समाचार पत्र की ऑटोमेटेड न्यूज फीड है। इसे प्रभात खबर डॉट कॉम की टीम ने संपादित नहीं किया है।
दवा दे।